हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम रिजल्ट का प्रतिशत निकालना सीखेंगे कि रिजल्ट का प्रतिशत किस प्रकार से निकाला जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको हम क्वेश्चन के माध्यम से सिखाएंगे कि आप रिजल्ट का प्रतिशत किस प्रकार से निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे देखते हैं, ये क्वेश्चन है कि सीता ने एक परीक्षा में 600 नंबर में से 470 अंक प्राप्त किए, तो उसने कितने प्रतिशत अंक प्राप्त किए। फ्रेंड्स, जब भी आपका एग्ज़ाम हो तो आपको ये बात पता होगा कि आपका जो पेपर हुआ है कितने नंबर का पेपर हुआ है। तो फ्रेंड्स, सीता ने जो एक एग्ज़ाम दिया है वो टोटल कितने नंबर का पेपर हुआ है, 600 नंबर का, ठीक है। और 600 नंबर में से उसने प्राप्त कितना किया है, 470 अंक। तो फ्रेंड्स, जो ये होता है ये टोटल मार्क होता है, इंग्लिश में बोलते हैं टोटल मार्क, और जो आपने प्राप्त किया है उसे हम बोलते हैं ऑब्टेन्ड मार्क। तो फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो टोटल मार्क है कितना है, 600 है, आपने प्राप्त कितना किया है, सा-, 470 अंक। तो फ्रेंड्स, जो प्राप्त किया होता है उसको आप ऐसे लिखिएगा जैसे हम बता रहे हैं फ्रेंड्स उसी तरह लिखिएगा। इसको आप अंश में लिखिएगा। आपका टोटल कितने नंबर का पेपर हुआ है फ्रेंड्स, 600, तो इसको 600 को आप हर में लिख लीजिएगा। इस तरह लिखने के बाद आपको फ्रेंड्स निकालना क्या है, प्रतिशत अंक। जब प्रतिशत में चेंज करना होगा तो आप इसमें सिर्फ 100 से गुणा कर लीजिएगा। कितने से गुणा करेंगे, 100 से। अब इसको क्या करेंगे फ्रेंड्स, हल कीजिए। देखिए एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा। फ्रेंड्स 6 का भाग 470 में दीजिए, तो यहाँ पे एक बार इसको लिख लेते हैं, 470 बटा के छः। अब भाग दीजिए। जब फ्रेंड्स आप भाग देंगे तो ये आपका आएगा छः सत्ते बयालीस और पचास छः अड़तालीस, ठीक है फ्रेंड्स। फिर 48 के बाद आपका बच रहा है 2 हासिल 20 हो गया, तो बीस छत्तीस अट्ठारह, यानी कि आपका आएगा अठहत्तर दशमलव तीन तीन प्रतिशत। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप चाहे कितने नंबर का आपका किसी भी एग्जाम का प्रतिशत निकालना होगा आप आसानी से निकाल सकते हैं कि कितने नंबर का आपका पेपर हुआ है और कितना आपने प्राप्त किया है। इस आधार पर जैसे आपको समझाएं इस प्रकार यदि आप निकालते हैं तो आसानी पूर्वक से आप निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।